नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आखिरकार रिया चक्रवर्ती ने कबूल कर लिया सुशांत सिंह राजपूत के मर्डर की मिस्ट्री, बताया सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या किया। जी हाँ, रिया चक्रवर्ती तो दोस्तों वो इंसान है जो सुशांत सिंह राजपूत केस में सबसे ज़्यादा गंभीर जिसके ऊपर आरोप लगे हैं। दावा किया जाता है कि रिया चक्रवर्ती की ही वजह से तो आज सुशांत सिंह राजपूत इस दुनिया में नहीं है, लेकिन दोस्तों अब जा करके और फाइनली और आखिरकार रिया चक्रवर्ती ने कबूल लिया है कि उसने सुशांत के साथ क्या किया। दोस्तों, आपको विश्वास नहीं होगा, जो मैं खुलासा करूंगा आपके पांव तले से जमीन खिसकने वाली है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि रिया चक्रवर्ती ने दोस्तों कैसे अपना गुनाह कबूल कर लिया है। दरअसल दोस्तों रिया चक्रवर्ती ने खुद बता दिया कि सुशांत सिंह राजपूत बहुत ज़्यादा परेशान रहा करते थे और ऐसे टाइम पर रिया चक्रवर्ती को सुशांत का घर नहीं छोड़ना चाहिए था, लेकिन रिया चक्रवर्ती ने सबसे बड़ी गलती की कि उसने सुशांत का घर छोड़ दिया। इतना ही नहीं, जब रिया चक्रवर्ती के ऊपर ये आरोप लगे कि रिया चक्रवर्ती ने सुशांत के पैसे चुराए, तो इस पर भी दोस्तों रिया चक्रवर्ती ने खुल करके अब बातें कहना चालू कर दिया है। रिया का कहना है कि जिन भी लोगों को ये लगता है कि उसने सुशांत के पैसे चुराए तो ये सिर्फ और सिर्फ एक गलतफहमी है। रिया ने कभी भी सुशांत के पैसे नहीं चुराए, ये रिया चक्रवर्ती का बयान है। रिया ने कहा कि कुछ लोग ऐसे हैं जो कि उसके पीछे हाथ धोकर पड़े हुए हैं, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ लोगों की गलतफहमी है कि रिया ने किसी के पैसे चुराए। रिया ने कभी भी किसी के साथ ऐसा ना ही तो किया है ना ही करेगी। लेकिन एक बात जरूर है दोस्तों कि रिया चक्रवर्ती रो रही है, गिड़गिड़ा रही है और रिया चक्रवर्ती को समझ में आ गया है कि उसने सुशांत के साथ बिल्कुल भी सही नहीं किया है। अब रिया चक्रवर्ती सुशांत से हाथ जोड़ करके उनकी तस्वीर के सामने माफ़ी तो मांग रही है, लेकिन अफसोस कि अब ना ही तो सुशांत है माफ़ करने के लिए और ना ही सुशांत के फैंस माफ़ करेंगे। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।